Friends, आपने देखा होगा कि बहुत दिनों से मेरे यूट्यूब चैनल पर एक भी वीडियोस नहीं आ रहे थे। तो फ्रेंड्स, उसके लिए सॉरी, because मेरे लाइफ में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है, जिसके कारण मैं काफ़ी दिनों से यूट्यूब का वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। और फ्रेंड्स, अभी भी वो प्रॉब्लम कंटिन्यू ही है और वो प्रॉब्लम लाइफ टाइम ही रहेगी। बट मैं अभी से ट्राई करूँगा कि आप लोगों के लिए मैं जल्द से जल्द वीडियो लाता रहूँ। आज के वीडियो में हम जानेंगे DRF यानी कि disbursement Request Form क्या होता है। तो फ्रेंड्स, disbursement Request Form को डिटेल्स में जानने से पहले यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, because आपको हमारे चैनल पर बैंकिंग लोन्स और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। तो आइए अब हम देख लेते हैं DRF यानी कि disbursement Request Form क्या होता है। फ्रेंड, जब भी आपका कोई भी loan sanction होने के बाद disbursement के लिए जाता है, तब bank wale आपसे DRF यानी कि disbursement Request Form पर साइन लेते हैं। तो फ्रेंड्स, DRF काफ़ी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, because DRF पर आपका जो भी लोन डिसबर्स हो रहा है उस टोटल लोन के disbursement का पूरा बाइफर्केशन होता है, यानी कि आपको या तो सामने वाले पार्टी को कितना पेमेंट जाने वाला है, और यदि आपका loan disbursement में कुछ प्रोसेसिंग फीस कटने वाली है तो अमाउंट कितना होगा, और यदि आपका कुछ इंश्योरेंस कटने वाला है तो अमाउंट कितना होगा, और यदि आपको कोई प्री एम आई चार्जेस लगने वाली है तो वह प्री एम आई चार्जेस कितनी होगी, यह सब की डिटेल्स का बाइफर्केशन आपके disbursement Request Form में होता है। अब हम देख लेते हैं कि DRF यानी कि disbursement Request Form कैसे दिखता है।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये एक disbursement Request Form है। तो आइए अब हम disbursement Request Form को डिटेल्स में देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो, सबसे पहले यहाँ मेंशन है नेम ऑफ the borrower, यहाँ कस्टमर का नाम मेंशन होता है। फिर सेकंड है लोन अकाउंट नंबर, यहाँ आपका उस लोन का एप्लीकेशन नंबर मेंशन होता है। फिर नेक्स्ट है डेट ऑफ disbursement, जिस दिन आपका लोन डिसबर्स हो रहा है वह लोन का disbursement की डेट यहाँ मेंशन होती है। फिर नेक्स्ट है total amount to be disburse in figure, आपका जो भी टोटल लोन अमाउंट डिसबर्स हो रहा है उसकी डिटेल्स फिगर में यहाँ मेंशन होती है। जैसे कि मैंने यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर ten lakh sixty thousand mention किया है। फिर नेक्स्ट है amount to be disburse in words, आपका जो भी लोन डिसबर्स हो रहा है वह लोन का disbursement का अमाउंट वर्ड्स में यहाँ मेंशन होता है। जैसे कि यहाँ मेंशन है टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड। फिर नेक्स्ट है details of disbursement mode. Friends, यहाँ आपका जो भी टोटल लोन अमाउंट डिसबर्स हो रहा है उसका बाइफर्केशन यहाँ मेंशन होता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ सबसे पहले सीरियल नंबर मेंशन होता है और फिर नेक्स्ट मेंशन होता है पेमेंट मोड, यानी कि आपको पेमेंट चेक में मिलने वाला है या डीडी में या तो पीओ या तो आरटीजीएस या एनईएफटी, जो भी मिलने वाला है उसकी डिटेल्स यहाँ मेंशन होती है। फिर नेक्स्ट है फेवरिंग, जो भी चेक की फेवरिंग होती है वह यहाँ मेंशन होती है। फिर नेक्स्ट है पेबल एट, आपका जो भी पेमेंट हो रहा है वह कहाँ हो रहा है उसकी डिटेल्स यहाँ मेंशन होती है। फिर नेक्स्ट है बैंक डिटेल्स, यहाँ बैंक का नाम मेंशन होता है। फिर नेक्स्ट है बैंक अकाउंट नंबर, आपने जो भी बैंक अकाउंट नंबर दिया होगा वो अकाउंट नंबर यहाँ मेंशन होता है। फिर नेक्स्ट है अमाउंट, यहाँ आपके टोटल लोन के अमाउंट का बाइफिकेशन मेंशन होता है। जैसे कि आप यहाँ एग्जांपल के तौर पे देख सकते हैं कि सबसे पहले यहाँ डीडी की फेवरिंग है, इसमें उनके फेवरिंग में या तो वो फेवरिंग कस्टमर के नाम पे भी हो सकती है या बिल्डर के नाम पे भी हो सकती है या तो वह सेलर के नाम पे भी हो सकती है, या तो आप किसी बैंक से आपका लोन ट्रांसफ़र किया है तो वह बैलेंस ट्रांसफ़र बैंक के नाम पे भी हो सकती है या एटसेट्रा किसी और दूसरे के नाम पे भी हो सकती है।
तो उनकी डिटेल्स यहाँ मेंशन होती है। फिर नेक्स्ट है, जैसे कि इनका पेमेंट मुंबई में हो रहा है इसलिए यहाँ मुंबई मेंशन है। फिर नेक्स्ट है यहाँ बैंक का नाम, यहाँ उनके बैंक का नाम मेंशन है और यहाँ उनके बैंक का अकाउंट की डिटेल्स मेंशन है। और जैसे कि उनका पेमेंट सबसे पहले टेन लाख रुपीज़ का हो रहा है इसलिए यहाँ टेन लाख मेंशन है। फिर नेक्स्ट है इंश्योरेंस कंपनी की डिटेल्स, यहाँ जैसे कि आप देख सकते हो वह बैंक वाले इंश्योरेंस कंपनी को एज ए एन एफ टी के मोड पे पेमेंट करने वाले हैं और उनका अमाउंट है फिफ्टी थाउजेंड, जिसकी डिटेल्स यहाँ मेंशन है। फिर नेक्स्ट है प्रोसेसिंग फीस, आपका जो भी लोन चल रहा है उसमें आपको जितनी भी प्रोसेसिंग फीस लगने वाली है उसकी डिटेल्स यहाँ मेंशन होती है। जैसे कि यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे मैंने लिया है टेन थाउजेंड। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो यहाँ टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड में से सबसे पहले टेन लाख का फेवरिंग या तो कस्टमर के नाम पे जाएगा, या तो बिल्डर के नाम पे, या तो सेलर, या तो बीटी बैंक एटसेट्रा किसी के भी नाम पे जाएगा। फिर नेक्स्ट है फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड आपको इंश्योरेंस कंपनी को पे करना है बिकॉज आपने लोन लेते वक्त पचास हज़ार रुपये का इंश्योरेंस भी लिया है। फिर नेक्स्ट है प्रोसेसिंग फीस, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो प्रोसेसिंग फीस टेन थाउजेंड मेंशन है बिकॉज बैंक ने आपका जो भी लोन लिया है उसमें आपका बैंक ने प्रोसेसिंग फीस टेन थाउजेंड लिया है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो तीनों का total ten lakh plus fifty thousand plus ten thousand is equal to ten lakh sixty thousand, जो कि आपके टोटल disbursement अमाउंट से मैच हो रही है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो आपका जो भी लोन डिसबर्स होता है उस लोन का पूरा बाइफर्केशन का डिटेल्स यहाँ मेंशन होता है। और फिर नेक्स्ट है डेट, यहाँ भी आपका जिस दिन लोन डिसबर्स हो रहा है उसकी डेट यहाँ मेंशन होती है। फिर प्लेस, आपने यह लोन कहाँ से डिसबर्स करा है उसकी प्लेस यहाँ मेंशन होती है। जैसे कि अगर मुंबई है तो मुंबई, अगर दिल्ली है तो दिल्ली, और कुछ अदर सिटी है तो वो यहाँ मेंशन होगी। और फिर आप नेक्स्ट देख सकते हो नेम ऑफ द बॉरोवर, यहाँ कस्टमर की नाम मेंशन होता है। यदि लोन स्ट्रक्चर पे तीन लोग हैं तो तीन लोग का नाम होगा, यदि दो लोग हैं तो दो लोग का नाम होगा, तो उनके नाम की डिटेल्स यहाँ मेंशन होती है। फिर नेक्स्ट है बोरोवर सिग्नेचर, यहाँ उन बोरोवर का साइन होता है, जो भी कस्टमर का नाम लिखा है उसके सामने यहाँ साइन होती है। और फिर यहाँ उनके टर्म्स एंड कंडीशन मेंशन होते हैं कि उनके बैंक के क्या टर्म्स एंड कंडीशन है disbursement के। फ्रेंड्स आई होप आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि disbursement Request Form कैसे दिखता है और disbursement Request Form में क्या क्या डिटेल्स मेंशन होती है।
मैंने बहुत बार देखा है जब भी आपका कोई भी लोन डिसबर्स होता है तब बैंक वाले आपका disbursement के पहले ब्लैंक DRF फॉर्म पर साइन लेकर जाते हैं और फिर बैंक में जाके आपका disbursement request form fill up करते हैं और आपका लोन डिसबर्स करते हैं। तो फ्रेंड्स इससे काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है बिकॉज मे बी हो सकता है कि बैंक वाले ने आपको कुछ अलग अमाउंट बताया हो बाइफिकेशन का, बट आपका वह disbursement के बाद कुछ अलग अमाउंट हो, जिससे आपको काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। दोस्तों मैंने बहुत बार ये भी देखा है कि आपका जो भी लोन डिसबर्स हो रहा है, loan disbursement के पहले भी बैंक वाले आपको लोन के disbursement का बाइफिकेशन नहीं देते और आपको बहुत बार यह भी बोलते हैं कि आपका loan disbursement होने के बाद ही आपको वह लोन का बाइफिकेशन देंगे। तो फ्रेंड्स यह बिल्कुल गलत है। आपको पूरा राइट्स है जानने का कि आपका जो भी लोन डिसबर्स हो रहा है उसका बाइफिकेशन क्या है।
और बहुत बार कस्टमर को यह भी कंफ्यूजन रहता है कि bank वाले ने जो भी आपको loan disbursement का बाइफिकेशन बताया है वह सही है या नहीं, because कई बार ऐसा होता है कि आपका loan disbursement होने के पहले जो भी आपको अमाउंट बताई गई है बट आपका जब एक्चुअल में लोन डिसबर्स हो जाता है तो उससे अलग अमाउंट होती है, यानी कि आपका ज़्यादा अमाउंट ही डिडक्ट हो जाता है, जिससे कस्टमर को काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स, आपको ऐसा प्रॉब्लम ना फेस करना पड़े तो उसके लिए मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूं कि जब भी आपका कोई भी लोन डिसबर्स होता है तो loan disbursement के पहले ही आप bank वाले से आपके पूरा लोन के disbursement का बाइफिकेशन ले लीजिए और आप कभी भी ब्लैंक disbursement Request Form यानी कि DRF फॉर्म पर साइन मत कीजिए। पहले आप bank वाले को बोलिए कि वह पूरा DRF फॉर्म फिलअप कर ले और जब भी वह पूरा फिलअप कर ले उसके बाद वह आप disbursement Request Form की फ़ोटो या तो आप कॉपी निकाल ले और आप आपके पास रखें, because in future जब भी आपका लोन डिसबर्स होता है तो आप DRF फॉर्म के हेल्प से ही क्रॉस चेक कर सकते हैं कि जो आपको डिटेल्स बताई गई थी एक्चुअल में आपका उतना लोन डिसबर्स हुआ है या नहीं। और यदि आपके DRF फॉर्म या तो एक्चुअल disbursement में कुछ भी मिसमैच आता है तो आप आपके disbursement Request Form के कॉपी के हेल्प से ही bank में कंप्लेंट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, I hope आपको आज के वीडियो में इजीली समझ में आ गया होगा DRF यानी कि disbursement Request Form क्या होता है। यदि आपको स्टिल इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर कर भी पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, I hope आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।